भेड़िया और एक भेड़। एक भेड़ अपने झुंड के साथ घास चरने निकली। जल्द ही मैदान के किनारे उसे ताजी घास दिखी और वो उन्हें खाते हुए अपने साथियों से दूर निकल गई। वो खाने में इतना खोई हुई थी कि उसे पता ही न चला कि कब एक भेड़िया उसके तरफ आ गया था। पर जैसे ही भेड़िया उस पे लपका, वो गिड़गिड़ा उठी, रुको रुको, मुझे मत खाओ, मेरा पेट घास से भरा हुआ है। अगर तुम थोड़ा रुको तो मेरा स्वाद अच्छा हो जाएगा। भेड़िए ने सोचा ये अच्छा विचार है, सो वो बैठ गया। थोड़ी देर में भेड़ बोली, अगर तुम कहो तो मैं थोड़ा नाच लूं, उससे मेरे पेट की घास जल्दी हजम हो जाएगी। भेड़िया फिर मान गया। नाचते नाचते भेड़ को एक उपाय सूझा। वो बोली, अगर तुम मेरे गले की घंटी उतार कर तेजी से बजाओगे तो मैं और तेज नाच सकूंगी। भेड़िए ने घंटी को उतारा और तेजी से बजाने लगा। घंटी की आवाज सुन भेड़ का मालिक जल्दी से वहां आ पहुंचा। उसे देख भेड़िया वहां से डरकर भाग गया और भेड़ की जान भी बच गई। अक्सर भोले और कमजोर दिखने वाले ताकतवर से ज्यादा चालाक होते हैं।